Hello everyone, welcome to Investographer. मैं हूं अंकित। कुछ दिन से हम लोग आफ्टरनून Session नहीं कर पा रहे, इसलिए मैंने सोचा कि आज एक ब्रेकआउट की लिस्ट आपके सामने पेश की जाए। तो जो भी स्टॉक्स मुझे इस टाइम पे मार्केट में बुलिश लग रहे हैं, जिनमें एंट्री ली जा सकती है, तो वो स्टॉक्स मैं आज आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। अगर आपको वीडियो में कुछ भी पसंद आए तो लाइक ज़रूर करना, और अगर आप चैनल पहली बार देख रहे हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलना। चलते हैं सीधा हमारी ब्रेकआउट या फिर स्विंग ट्रेड के लिए जो अभी अच्छे स्टॉक्स लग रहे हैं उनकी लिस्ट की तरफ। तो पहला स्टॉक उसमें जो मुझे लग रहा है वो है K P I T Tech. K P I T Tech का अगर हम चार्ट देखें तो आपको एक क्लियर इसमें चार्ट पैटर्न दिख रहा होगा कि एक असेंडिंग ट्रायंगल टाइप पैटर्न बना के उसका ब्रेकआउट दिया और वहाँ पे इसने रिटेस्ट भी किया है। तो रिटेस्ट के बाद एक अच्छा सपोर्ट दिखा करके ऊपर जाने की तैयारी कर रहा है ये। तो अगर आपको इसमें ट्रेड लेना है तो आप अभी इनिशियली थर्टी परसेंट एंट्री इसके अंदर ले सकते हो। बाकी की एंट्री जैसे जैसे ये सपोर्ट लेके ऊपर जाना स्टार्ट करे आप बाकी का अमाउंट धीरे धीरे डाल सकते हो। बात कर लेते हैं इसमें स्टॉप लॉस की। तो स्टॉप लॉस आपको इसमें शॉर्ट टर्म के अंदर two hundred thirty nine, two thirty eight के अराउंड मिल जाएगा। थोड़ा सा लंबा व्यू है, अगर आप इसको पोजिशनल ट्रेड की तरह होल्ड करना चाहते हो तो 225 के स्टॉप लॉस के साथ आप इसको पोजिशनली होल्ड कर सकते हो। ठीक है, बात कर लेते हैं इसके targets की। तो targets अगर हम देखें तो इसमें आपको targets जो मिल सकते हैं वो हैं, अगर हम फिब एक्सटेंशन लगा के देखते हैं तो इसमें आपको इजीली पहला टारगेट तो आपका ये जो स्विंग हाई है 275, ये आपका पहला टारगेट है। उसके बाद 290 और 307 8 तक आपको इसमें आगे के targets मिल सकते हैं फर्दर। चलते हैं नेक्स्ट स्टॉक की तरफ। तो नेक्स्ट स्टॉक है K E I Industries. K E I Industries को अगर हम ध्यान से देखें तो इसमें भी आपको कुछ कुछ सेम पैटर्न बनता हुआ दिख रहा है, जैसा अभी हमने के पी I T take के अंदर देखा था। तो के पी I T take की तरह इसमें भी हमें एक असेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न का ब्रेकआउट हुआ है और ब्रेकआउट के बाद पुल बैक लेके वापस ऊपर जाना स्टार्ट किया है। तो जो Supporter सेक्शन के अंदर हैं उन्हें अच्छे से याद होगा कि ये स्टॉक मैंने रिकमेंड किया था कल ही और परसों ही शायद रिकमेंड किया था I guess पिछले एक दो दिनों में। तो यहाँ पे पर्सनली हम लोगों ने बाय कर रखा है, बट अभी भी अगर आप बाय करना चाहो तो बहुत अच्छे सपोर्ट के साथ ये ऊपर जा रहा है। वॉल्यूम्स की अगर हम बात करें तो आप देख सकते हो कितने बड़े बड़े वॉल्यूम्स इसके अंदर उठे हैं, तो डेफिनेटली इसमें मेजर अक्यूमुलेशन हुआ है। स्टॉप लॉस की बात कर लेते हैं। अगर आपने शॉर्ट टर्म के लिए इसको लेना है एकदम एक दो वीक के ट्रेड के लिए तो आप इसके अंदर 688 के आसपास अपना स्टॉप लॉस मेंटेन कर सकते हो। अगर थोड़ा सा आपको लंबे ट्रेड के लिए लेना है तो आप इसके अंदर 660 के स्टॉप लॉस के साथ जा सकते हो। बात कर लेते हैं इसमें targets की। तो targets अगर हम लोग फिब एक्सटेंशन लगा के टारगेट इसमें देखते हैं तो टारगेट आपको इसमें 780, 810 और 850 तक के targets मिल जाते हैं। और फर्दर अगर आप अल्टीमेट टारगेट की तरफ देखना चाहो तो 935 तक आपको अल्टीमेट targets मिल जाएंगे इसमें।
चलते हैं नेक्स्ट स्टॉक की तरफ जो कि है C D S L. C D S L को अगर हम देखें तो सी डी एस एल में भी सिमिलर पैटर्न है एकदम। इसको एक बार साइड करते हैं। ये हम देखें अगर तो इस वाले जोन का एक बहुत बढ़िया ब्रेकआउट देके सी डी एस एल ने पुल बैक लिया है। तो इनिशियली थर्टी परसेंट एंट्री हम लोगों ने एक दो दिन पहले करने के लिए बोला था। फर्दर एंट्री अगर जिन लोगों ने पहले से सी डी एस एल में ले रखी है एंट्री, तो फर्दर आप कुछ अमाउंट यहाँ पे भी डाल सकते हो और जब यहाँ से रिवर्सल दे के ऊपर जाना स्टार्ट करें तो बाकी का अमाउंट वहाँ पे डालना है। बात कर लेते हैं इसमें स्टॉप लॉस की, तो 970 का शॉर्ट टर्म स्टॉप लॉस बनेगा और अगर थोड़े से लंबे समय के लिए लेना है तो 950 का आपको इसमें स्टॉप लॉस मिल जाएगा। targets की बात करें तो 1150 से लेकर 1250 के जोन में इजीली आपको targets मिल जाएंगे इसमें। तो 1250 इस टाइम पे आप मीडियम टर्म के लिए एक अल्टीमेट टारगेट की तरह ट्रीट कर सकते हो। बाकी सी डी एस एल एक काफ़ी हाई मोमेंटम स्टॉक है, तो बड़ी बात नहीं होगी अगर इसमें हमें 40-50% तक भी रिटर्न्स मिल जाए। नेक्स्ट हम चलते हैं उषा मार्टिन की तरफ। उषा मार्टिन हमारा अगला स्विंग ट्रेड के लिए रिकमेंडेशन है। उषा मार्टिन का अगर चार्ट पैटर्न हम देखें तो काइंड ऑफ एक inverted head and shoulder pattern बना। यहाँ पे आप देख सकते हो एक inverted head and shoulder pattern बना, जिसका एक बहुत ही बढ़िया तरीके से सॉरी जिसका एक बहुत ही बढ़िया तरीके से ब्रेकआउट हुआ, पुल बैक लिया और वहीं से सपोर्ट लेके ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है। वॉल्यूम्स की हम बात करें तो क्लियरली आपको इसमें वॉल्यूम स्पाइक्स आते हुए दिख रहे हैं यहाँ पे, यहाँ पे और यहाँ पे, जिसका क्लियर इंडिकेशन है कि इसमें बहुत बढ़िया अक्यूमुलेशन चल रहा है। बात कर लेते हैं इसमें स्टॉप लॉस की, तो शॉर्ट टर्म में आपको इसमें स्टॉप लॉस 54 का मिलेगा और थोड़े से लंबे समय के लिए अगर आप बाय करना चाहते हो तो आप 50 के स्टॉप लॉस के साथ बाय कर सकते हो, ठीक है। targets की अगर हम इसमें बात कर लें तो targets के लिए हम लोग जल्दी से एक बार वीकली चार्ट पे इसके चलते हैं। लॉन्ग टर्म में स्टॉक का डाउन ट्रेंड है, तो अगर हम targets की बात करें तो ईजीली आपको इसमें पहला टारगेट 68 के आसपास मिल जाएगा, 67 68 के अराउंड। नेक्स्ट टारगेट आपको 75 के आसपास मिलेगा एंड फर्दर इसी तरह के आपको काफ़ी ऊपर के targets 94 95 तक मिल जाएंगे। चलते हैं नेक्स्ट स्टॉक की तरफ। नेक्स्ट स्टॉक है रैमको सिस्टम। रैमको सिस्टम्स की तरफ अगर हम चलें तो रैमको सिस्टम्स का मैं आपको डेली बेसिस पे चार्ट पैटर्न दिखाता हूँ। तो आप देख सकते हो कितना बढ़िया इसने पहले रैली दी थी लास्ट ईयर, उसके बाद थोड़ा सा ये डाउन ट्रेंड में आ गया था, एक राउंडिंग बॉटम पैटर्न बनाता हुआ दिख रहा है। रिसेंटली आप देख सकते हो कितने मेजर वॉल्यूम इसमें उठा है, तो चार्ट पैटर्न इसका काफ़ी बढ़िया हो चुका है इस टाइम पे। स्विंग ट्रेड के लिए बात करें तो आप यहाँ पे इनिशियली अपना थर्टी परसेंट अमाउंट डाल सकते हो। स्टॉप लॉस आपका अगर शॉर्ट टर्म व्यू है तो 590 के आसपास स्टॉप लॉस रहेगा, और अगर लॉन्ग टर्म व्यू की हम बात करें तो लॉन्ग टर्म व्यू के हिसाब से आप यहाँ पे फिफ्टी ई एम ए के आसपास अपना स्टॉप लॉस मेंटेन कर सकते हो, ठीक है। targets की अगर बात करें तो सबसे पहला टारगेट तो आपको रिसेंट आपका स्विंग हाई मिल जाएगा 670 के आसपास। उसके बाद के targets आप इजीली यहाँ पे देख सकते हो 720 के आसपास, एंड फर्दर आपको शॉर्ट टर्म के लिए जो अल्टीमेट टारगेट है 790 के अराउंड मिल जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं हम लोग नेक्स्ट स्टॉक की तरफ जो कि है एम्बर। इसको अगर आप लोग चाहो तो इन्वेस्टमेंट या फिर एक पोजिशनल ट्रेड दोनों की तरह ले सकते हो। तो पोजिशनल टू इन्वेस्टमेंट वाले जोन में है ये।
इसमें अगर हम देखें तो बहुत ही सुंदर एक डबल बॉटम पैटर्न के साथ ब्रेकआउट हुआ। इस वाले जोन पे पर्सनली हम लोगों ने Supporters Club में सजेस्ट कर दिया था, तो जो Supporters Club में है उन्होंने 2900 के अराउंड अपनी बाइंग कर ली होगी। वॉल्यूम्स की अगर हम बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हो मेजर वॉल्यूम्स उठे हैं, उसके बाद रिसेंटली वापस मेजर वॉल्यूम्स उठे हैं, तो काफ़ी अच्छा कंफर्मेशन दे रहा है स्टॉक। अगर आपको शॉर्ट टर्म के लिए लेना है तो स्टॉप लॉस आपका 2870 के अराउंड रहेगा और थोड़ा सा आपका लंबा व्यू है अगर स्टॉक के अंदर तो 2700 के आसपास आपका स्टॉप लॉस मेंटेन होगा। targets आप इसमें इजीली देख सकते हो 3140, 3270, उसके बाद 3500 के अराउंड और फिर 3600। और फर्दर अगर हम एक्सटेंशन के साथ देखें तो एक अल्टीमेट टारगेट आप 4000 के अराउंड पकड़ सकते हो। नेक्स्ट स्टॉक की तरफ चलते हैं। ये भी एक इन्वेस्टमेंट या पोजिशनल ट्रेड के जोन में है, H D F C bank. H D F C bank को अगर हम ध्यान से देखें तो क्लियरली आपको इसमें दिख रहा है कि कितना बढ़िया एक सिमेट्रिकल ट्रायंगल पैटर्न बन रहा था। सिमेट्रिकल ट्रायंगल पैटर्न का एक हल्का सा ब्रेकआउट देने की कोशिश करी बट कुछ खास ब्रेकआउट नहीं दे पाया। और उसके बाद फाइनली एक काफ़ी अच्छे वॉल्यूम और काफ़ी बड़े मेजर कैंडल के साथ इसने फिफ्टीन थाउजेंड ट्वेंटी, फिफ्टीन हंड्रेड ट्वेंटी का ब्रेकआउट दिया। 1520 के ब्रेकआउट के बाद आप देख सकते हो यहाँ पे ये सस्टेन कर रहा है, नीचे के लेवल से बाइंग भी आई है इसमें। तो इनिशियल 30% अमाउंट डेफिनेटली आप स्विंग ट्रेड या पोजिशनल ट्रेड के पर्पज से डाल सकते हो। और इन्वेस्टमेंट के लिए तो एच डी एफ सी बैंक की जितनी तारीफ करें उतनी कम है। H D F C bank किसी भी भाव पे उठाया जा सकता है इन्वेस्टमेंट के लिए, लॉन्ग टर्म के लिए तो डेफिनेटली उठाया जा सकता है। और यहाँ पे अगर एक अच्छा ब्रेकआउट होता है तो शायद हमें इन लेवल्स पे वापस ना मिले H D F C bank, तो डेफिनेटली इन लेवल्स पे H D F C bank buy किया जा सकता है। शॉर्ट टर्म स्टॉप लॉस की बात करें तो 1470 का शॉर्ट टर्म का स्टॉप लॉस रहेगा और थोड़ा सा लंबा व्यू है तो 1450 पे आप अपना स्टॉप लॉस मेंटेन कर सकते हो। इसके बाद चलते हैं दो ट्रेड्स मैं आपको देना चाहूँगा जो कि high risk high reward category में आते हैं, जिनमें रिस्क थोड़ा सा ज़्यादा होता है बट रिवॉर्ड मिलने के चांसेस भी काफ़ी ज़्यादा होते हैं। तो दो स्टॉक ऐसे हैं मेरे पास इस टाइम पे। ऑलरेडी काफ़ी सारे स्टॉक्स मैं Discord पे शेयर कर चुका हूँ, जैसे कि स्किपर हो गया, सिंक्लेयर होटल्स हो गया जिसने कल ही थर्टी परसेंट का थर्टीन परसेंट का मूव दिया है। फिर अ, अपना पॉन्डी ऑक्साइड्स हो गया जिसमें ऑलरेडी 30-40% हम लोगों का रनिंग profit है। तो ओरिएंट अब्रेसिव्स की अगर हम बात करें तो ओरिएंट अब्रेसिव्स का आप चार्ट देख सकते हो। ये किसी अपने Discord पे मेंबर ने मेरे साथ शेयर किया था तो मुझे काफ़ी बढ़िया लगा इसका चार्ट, तो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। अगर इसका हम चार्ट पैटर्न देखें तो अभी आपको थर्टी टू रुपीज़ के अराउंड मिल रहा है, ये थर्टी टू थर्टी थ्री के अराउंड। शॉर्ट टर्म के लिए इसका स्टॉप लॉस आपका मेंटेन होगा थर्टी रुपीज़ के अराउंड और थोड़ा सा अगर आपका लंबा व्यू है तो ट्वेंटी फाइव के अराउंड आपका स्टॉप लॉस मेंटेन होगा। पर्सनली अगर मैं इसको लूँगा तो मैं थर्टी के स्टॉप लॉस के साथ ही प्रीफर करूँगा, उतना बड़ा स्टॉप लॉस ट्वेंटी फाइव तक मैं लेना प्रीफर नहीं करूँगा। तो थर्टी रुपीज़ के स्टॉप लॉस के साथ आप इसको ईजिली बाय कर सकते हो। अगर मैं वीकली चार्ट पे जाके आपको इसके targets दिखाता हूँ तो targets आप देख सकते हो, पहला टारगेट आपका इजीली यहाँ पे रिसेंट स्विंग हाई जो यहाँ पे बना था तो थर्टी सेवन थर्टी सिक्स के अराउंड आपका स्विंग हाई पे टारगेट बैठेगा इस वाले जोन पे थर्टी सेवन के अराउंड। फर्दर targets की अगर हम लोग बात करें तो आपको फोर्टी रुपीज़ के अराउंड टारगेट मिल जाएगा और उसके बाद ऐसे करते करते forty five and ultimate targets आप सिक्सटी रुपीज़ के अराउंड देख सकते हो इसमें। तो एक high risk high reward trade हो गया जिसमें profit काफ़ी बड़ा हो सकता है, बट अगर आपका स्टॉप लॉस हिट होगा तो वो भी टेन ट्वेल्व परसेंट के अराउंड स्टॉप लॉस हिट होगा। Next high risk high reward stock के अंदर मैं I T D C cementation share करना चाहूँगा। I T D C cementation का चार्ट अगर हम देखें तो रिसेंटली आप देख सकते हो लास्ट अराउंड एक दो महीने में कितने मेजर वॉल्यूम्स इस स्टॉक के अंदर उठाए गए हैं। चलते हैं जल्दी से डेली चार्ट के ऊपर हम लोग। तो डेली चार्ट पे आप देख सकते हो कितने मेजर वॉल्यूम्स स्टॉक के अंदर उठाए गए हैं। बात करें हम इसके ब्रेकआउट की तो इस वाले जोन का नाइन्टी रुपीज़, एटी एट रुपीज़ के जोन का एक अच्छा ब्रेकआउट देता हुआ दिख रहा है विद वॉल्यूम। तो अगर आप इसको पिक करना चाहते हो तो मैं पर्सनली सजेस्ट करूंगा कि अभी थर्टी परसेंट क्वान्टिटी पिक करो। अगर स्टॉक रिट्रेस करता है तो एटी फाइव के अराउंड आप बाकी की बाइंग अपनी कर सकते हो। शॉर्ट टर्म के लिए इसका स्टॉप लॉस रहेगा अराउंड एटी रुपीज़ के आसपास, eighty one, eighty, eighty rupees, eighty one rupees के आसपास आप शॉर्ट टर्म में अपना स्टॉप लॉस रख सकते हो। पहला टारगेट आपको इसमें नाइन्टी नाइन के अराउंड मिलेगा। फर्दर targets की अगर हम बात करें तो फर्दर आपको इसमें वन हंड्रेड एंड फिफ्टीन ट्वेंटी के आसपास टारगेट मिल जाएंगे और उसके बाद हमें वन थर्टी के आसपास भी टारगेट मिल जाएंगे। बात करें अल्टीमेट targets के तो अल्टीमेट targets काफ़ी ऊपर तक आपके आ सकते हैं, वन फिफ्टी तक और वन हंड्रेड एंड एटी तक भी आप एक्सपेक्ट कर सकते हो अल्टीमेट targets को। तो ये हो गए दो high risk high reward trades और swing ट्रेड्स जो मैं मेरे को share करने थे। अब कुछ ऐसे स्टॉक्स हैं जो हम लोगों ने प्रीवियसली रिकमेंड किए थे जिनमें मैं अपडेट देना चाहता था कि अब फिलहाल हमें क्या करना है उनके अंदर, तो वो मैं share कर देता हूँ। टिमकेन एक स्टॉक है जो रिसेंटली दो तीन दिन पहले मैंने यूट्यूब लाइव Session के दौरान share किया था सबके साथ। तो उसमें आप देख सकते हो क्लियरली कि कितना बढ़िया हमें मोमेंटम देखने को मिला और आज बहुत ही बढ़िया वॉल्यूम्स के साथ हमें इसमें एक अच्छा मोमेंटम देखने को मिल रहा है। बात कर लेते हैं मैंने क्यों रिकमेंड किया था, तो ये आप देख सकते हो क्लियरली एक ट्रेंड लाइन थी जिसका एक बहुत ही बढ़िया तरीके से ब्रेकआउट हमें देखने को मिला था और पुल बैक लेके यहाँ पे हम लोगों को बहुत ही अच्छी परचेजिंग की अपॉर्चुनिटी मिली थी। तो यहाँ पे मैंने बाय करने के लिए रिकमेंड किया था इसको। उसके बाद आप देख सकते हो दो दिन इसमें कितना बढ़िया मोमेंटम आया। तो मेरे हिसाब से पर्सनली आप इसको अभी होल्ड कर सकते हो और अगर इसमें थोड़ा सा भी आपको डिप देखने को मिलता है fifteen hundred and thirty, forty, fifty के जोन में, तो वहाँ पे आप अपनी एडिशनल बाइंग या फिर एवरेजिंग भी कर सकते हो। नेक्स्ट बात कर लेते हैं जिसमें मुझे अपडेट देना है रूट मोबाइल के अंदर। रूट मोबाइल हम लोगों ने इस वाले जोन में रिकमेंड किया था। एक बार मैं ये हटा देता हूँ ताकि आपको क्लियरली चार्ट दिख जाए इसका। रूट मोबाइल रिकमेंड किया गया था इस वाले जोन में, पूरे के पूरे इस वाले जोन में, जब इसने ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट दिया था विद वॉल्यूम, तो वहीं से हम लोगों ने इसको रिकमेंड करना स्टार्ट कर दिया था। अब अगर हम देखें तो ये वाला जो इसका सपोर्ट जोन है, जो इसका प्रीवियस स्विंग हाई पे जो सपोर्ट जोन है, तो अराउंड उस वाले जोन से ये सपोर्ट लेके ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है। तो अगर ये सक्सेसफुली यहाँ से ऊपर जाता है तो आप अपना स्टॉप लॉस ट्रेल करके इस वाले स्विंग लो पे 2000 के अराउंड आप लगा सकते हो अगर ये यहाँ से ऊपर जाना कंटिन्यू करता है। तो इसमें आप अपना स्टॉप लॉस, अगर ट्रेलिंग स्टॉप लॉस आपने शॉर्ट टर्म के लिए लिया था ट्रेड को, तो ट्रेलिंग स्टॉप लॉस आप अपना अपडेट कर सकते हो 2000 के जोन पे। नेक्स्ट हम चलते हैं श्रेयांश इंडस्ट्री की तरफ, जो कि मैंने 95 से 100 के जोन में रिकमेंड किया था काफ़ी ज़्यादा। तो आप देख सकते हो जहाँ पे यहाँ पे बहुत बढ़िया एक सिमेट्रिकल ट्रायंगल का ब्रेकआउट हो रहा था, तो 95 से 100 के जोन में काफ़ी ज़्यादा रिकमेंड किया था। उसके बाद थोड़ी सी हम लोगों की पेशेंस टेस्ट करी स्टॉक ने, बट रिसेंटली एक काफ़ी बढ़िया मोमेंटम हमें देता हुआ दिख रहा है। तो डेफिनेटली अब आपको इसमें कुछ नहीं करना है। अगर आपको इसने, आपने इसमें पहले से ट्रेड ले रखा है तो आप अपना ट्रेलिंग स्टॉप लॉस अपडेट करके 115-16 के जोन में ला सकते हो। और अगर आप लोग चाहो तो अपना थर्टी फोर्टी परसेंट क्वांटिटी यहाँ पे बुक भी कर सकते हो। अगर आपको पैनिक हो रहा है या फिर अगर आप बहुत ज़्यादा वेट नहीं कर पा रहे हो तो बेटर है कि थर्टी फोर्टी परसेंट क्वान्टिटी बुक करें और बाकी की क्वांटिटी हम होल्ड करें। नेक्स्ट टारगेट इसमें 135 के अराउंड बनेगा। नेक्स्ट मैं आपको अपडेट देता हूँ फीएम इंडस्ट्रीज़ के अंदर। तो फीएम इंडस्ट्रीज़ अगर हम देखें तो ये 660 50 के जोन में, 660 650 के जोन में रिकमेंड किया था। और ये जो पूरा वाला जोन है यहाँ पे सपोर्टर सेक्शन और यूट्यूब लाइव पे हम लोगों ने रिकमेंड किया था और बाइंग भी करी थी पर्सनली भी। उसके बाद हम देखें तो एक काफ़ी बढ़िया मोमेंटम हमें देखने को मिला। जो सेकंड टारगेट है वो भी हमारा हिट हो गया 790 का। 790 के जोन में मैंने थर्टी परसेंट क्वान्टिटी बुक करने के लिए बोला था, तो बाकी की क्वांटिटी अभी भी हम होल्ड करेंगे। बाकी की क्वांटिटी के लिए अगर आप चाहो तो अपना 735 पे स्टॉप लॉस अपडेट कर सकते हो और शॉर्ट टर्म के लिए 840 के टारगेट के साथ होल्ड कर सकते हो। नेक्स्ट जो लास्ट स्टॉक है मैक्स हेल्थ केयर, ये हम लोगों ने सिर्फ Supporters Club में सजेस्ट किया था, क्योंकि कुछ स्टॉक्स हम लोग सिर्फ एक्सक्लूसिवली Supporters Club में सजेस्ट करते हैं। तो ये सजेस्ट किया गया था 235 के जोन पे, जब ये 235 पे चल रहा था live market में। तो पर्सनली मैंने भी इसमें एंट्री ली थी और सजेस्ट भी किया गया था, क्योंकि हेल्थ केयर स्टॉक्स में हमें दिख रहा था काफ़ी अच्छा मोमेंटम बनता हुआ। उसके बाद आप देख सकते हो लगातार हायर हाई हायर लो पैटर्न बना के इसने काफ़ी बढ़िया हमें रैली दी है। अब बात कर लेते हैं इसमें स्टॉप लॉस जो हमारा अपडेट होगा। तो अगर आपने इसको थोड़ा सा मीडियम टर्म के लिए लिया है, 2-3 महीने होल्ड करने के लिए, तो आप इसमें अपना स्टॉप लॉस अपडेट करके 260 के आसपास रख सकते हो। अगर आपने एकदम शॉर्ट टर्म के लिए लिया और आप 2-4 रुपये भी अपना profit मिस नहीं करना चाहते तो आप अपना स्टॉप लॉस 275 के आसपास अपडेट कर सकते हो। और अगर 275 ब्रेक होता है तो आप 50% क्वांटिटी एग्जिट कर सकते हो और बाकी की क्वांटिटी होल्ड कर सकते हो अगर रिकवरी आती है तो उसके लिए। ठीक है, तो आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको इस वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा हो तो लाइक करिए और सब्सक्राइब करना मत भूलना, क्योंकि सब्सक्राइब करने से हमें मोटिवेशन मिलता है ताकि और इस तरह के videos हम लोग आपके लिए लाते रहें। और अगर आपको लगता है कि इस तरह के जो ब्रेकआउट आइडियाज़ वाले वीडियो हैं ये मुझे और लाने चाहिए तो लाइक करना मत भूलना और कमेंट में डालना कि और इस तरह के वीडियो हमें चाहिए और ये वीडियो कैसा लगा और कोई सजेशन हो इस वीडियो के लिए या कोई स्टॉक आपकी नज़र में हो तो वो आप हमें भी सजेस्ट कर सकते हैं स्विंग ट्रेड के लिए। तो वो आप सब कुछ कमेंट सेक्शन के अंदर कर दीजिए और सब्सक्राइब करिए और अपने दोस्तों के साथ और फैमिली मेम्बर्स के साथ share करिए, उन्हें भी थोड़ा सा profit कमाने दीजिए। तो आज के लिए इतना ही था। Thank you so much.